अलो दोस्तो नमस्ते मेरा नाम रवीकांद भार्ती है दोस्तो सिदिक कपन की मा का देहान थो गया जो मा सिदिक कपन को जन दी पालपोस के बड़ा की जिस मा को वह इतना मांता था जो मा पुत्र बियोग में पुत्र जेल में है उसके वज़े से वो दम तोड़ दी आज सिद्धिक कपन अपने मा के लिए कंधा भी नहीं दे सकता यह इतना बड़ा अभागा इंसान है आखिर सिद्धिक कपन का दोस क्या था? सिद्धिक कपन का दोस यही था कि वह मुसल्मान घर में पैदा हो गया दूसरा कोई दोस नहीं था दोस्तो हाथ रस में हजारों रिपोर्टर्स पहुँचे हिंदू थे तो बच गए यह बंदा मुसल्मान था तो इसको पकड़ के अंदर कर दिया गया तो क्या इस देश में मुसल्मान होना देश द्रोही का ठपा लग जाना है? क्या इस देश में मुसल्मान पैदा होना आपको मारमार के लिंचिंग कर देना है? क्या इस देश में मुसल्मान पैदा होना आपको जेल में ठूस देना है? जी हाँ जब से बीजेपी सरकार आई है योगी आदित्यनात की सरकार आई है तब से यही एक्जाम्पल इलोग पूरे देश में सेट कर रहे है सिद्धिक कपन के बारे में बात करते हैं यह केर्रा का एक जर्रलिस्ट रहते हैं यह दिल्ली से काम करते हैं जब हाथ रस का केस होता है जो योगी आदिते रात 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 लास को जलवा देते हैं रिपोर्टर्स गाओं में जब कुछ करते हैं तो रिपोर्टर्स और पुलिस के बीच जड़प होती है आप सभी को ओदीन याद होगा ये उसी मामले में सिद्धी कपन जा रहे थे रिपोर्ट लेने हाथ रस गाओं में और इनको मथुरा टोल पलाजा से पकड़ के अंदर कर दिया गया और इनके उपर पहले तिन धारा लगाया गया धारा 107, 116, 151 ये धारा होता है सांती भंग करने का धारा छे महिने के अंदर पुलिस को इसका इन्वेस्टिगेशन करके प्रमारित करना होता है कि बंदा सही में सांती भंग करने का प्रयास किया या नहीं किया छे महिने हो गए और पुलिस ने अभी तक कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं किया कोट ने फटकार लगाया क्या investigation पूलिस करेगा जो बंदा reporting करने सिंपली जा रहा है उसको पकड़ लो और पहले सांति भंग के केस में अंदर करो बात मैं UAPA लगा दो क्यों UAPA लगाओ क्योंकि वह मुसल्मान है आप समझी रातो रात बेटी को जला दिया गया इस बात को अगर Facebook पे लिखना यह योगी जी और BJP की बदनामी हो गई जब से भाजपा आया है इन लोगों को चुल भर पानी में डूपके मर जाना चाहिए क्योंकि किसानों के साथ जो खड़ा है उसके उपर यह लोग कहते हैं सरकार को बदनाम कर रहा है आप अगर कहेंगे पेट्रोल सौ रुपिया हुआ इसका मतलब आप सरकार को बदनाम कर रहे हैं आपको टूल कीट लगा के अंदर कर दिया जाएगा इन गोबर भग तो को यह बात क्यों नहीं समझ में आती कल को गोबर भग तुम भी सरकार के खिलाब हवाज उठाओगे तो सरकार तुम्हारे उपर भी टूल कीट करके तुम्हें अंदर करने का कारे करेगे मेरे उपर भी धारा 107, 116 और 151 लगा था लेकिन उनके साथ कुछ नहीं हुआ यह बंदा मुसल्मान था पढ़ा लिखा जर्नलिस्ट था जैसे डॉक्टर कफिल खान डॉक्टर कफिल खान को कैसे अंदर किया गया था वैसे ही इस बंदे को अंदर कर दिया गया अब जब पुलिस इन्वेस्टिगेशन में फेल रही तो कोट ने जब फटकार लगाया तो सिद्धिक कपन का क्या स्टेटमेंट है कोट के बाहर इन्हों ने कहा कि मुझे भारत के स्वविदान पे पूर्ण वरोसा है लेकिन मेरे साथ नयाय में देरी हो रही है अब आपको यह बात बता दे ऐसा समझेए कि यूवेज पीए इनके उपर लगाया गया तो कहा गया यह पीए फाई के मेंबर है जो एक बैन औरगनाईजेशन है यह लोग वेबसाइट बनाके और इसको संप्रदाई के अंगल या किसी ने किसी तरह दंगा करवाना चाहिए डीजल पेट्रोल का दाम बढ़ गया है मैं एक खरित दू कि मोदी 100 के पार पेट्रोल किये और वेबसाइट करके उसके अंदर लिखू तो मैं क्या देश द्रोह का मुकदमा मेरे उपर होगा देश में जो होगा अगर सामने वाला आवाज नहीं उठाएगा तो एक ऐसा है आप कहरे वो PFI का मेंबर है प्रमारित करो एक तो इन्वेस्टिएशन हो नहीं पा रहा है सांति बंक का PFI का मेंबर है क्या देश में कोई मुसल्मान है तो उसके उपर क्या अत्यचार ऐसा होगा उसकी मा मर गई अज कौन दोस है दोसी कौन है एक पढ़े लिखे ब्यक्ति की मा मर गई और वो बंदा आज भी जेल में अपने मा का दर्सन उसको दुरलब है आप ही सोचिए इस योगी अदिते नाथ और मोधी किस तरह का देश बनाना चाहते है ये लोग ऐसा देश बनाना चाहते है कि जो भी सत्य को अपने मुऊ से बाहर निकाले उसके उपर देश दिरोंगा मुगदमा करो और अंदर करो कल को राकेस चिकैट के उपर भी ये लोग देशद्रों का मुकदमा लगा देते लेकि राकेस चिकैट मुसल्मान नहीं है अगर देखा जाये तो ये लोग देशद्रों का मुकदमा बाबा साब अम्बेटकर के परिवार वाले लोगों पर लगा दिये है आनन्द तल तर्वले के उपर लगाया है क्यों? क्योंकि वो अपने पेन और अवाज के बल पर मखौल बदल देता है ऐसे-इसे बंदे जो सही माइने में समाज सुधारक है ऐसे-ईसे बंदे जो सरकार की कम्यों को उजाघर कर रहे हैं ऐसे ऐसे बंदे जो सही माइने में सरकार से सवाल कर रहे हैं, जो सही माइने में सत्य को सत्य दिखा रहे हैं, उनके उपर यूए पिये लगा के अंदर करना, ये बताईए दोस्तों ये कहां का इंसाफ है? क्या योगी आदिक्तेनात और मोदी को हम लोग सत्य में इसलिए लाए थे? आज एक सिद्धिक कपन गया है, कल को मैं बता रहा हूँ, ये लोग देखेंगे इनका होसला बढ़ेगा तो और भी मुसलमानों को टार्गेट किया जाएगा, बाद में फिर दलितों को टार्गेट किया जाएगा और धीरे धीरे जो इन लोगों का बेचाद धारा है एजेंडा हिंदू रास्ट बनाना, इसमें केवल अपरकास्ट लोगों को छोड़के बाकि सभी लोगों को अंदर कर दिया जाएगा, इस तरह का देश आप लोग देखना चाहते हैं, मैं रवीकाद भारती कहता हूँ, जल्म के खिलाफ आवाज उठाते रहता हूँ और उससे थोड़ा सा भी पीछे नहीं उठूँगा, चाहे मेरा आवाज योगी अदित्यनाथ के खिलाफ उठाना पड़े, और चाहे मोदी के खिलाफ उठाना पड़े, मैं पीछे हटूँगा नहीं, मैं कह रहा हूँ कि सिद्धिक कपन जैसे ब्यक्तिक पे जो यूए पीए का केस है, उसके उपर जल से जल फैसला होके उनको बेल मिलना चाहिए, क्योंकि इनके जीवन का इतना हिस्सा आदमी पैदा होता है अजाद रहने के लिए, अभी दो साबित नहीं हुआ, आठ महीने से बंदा जेल में है, दस महीने से जेल में है, जब ये बंदा का दस महीना कौन लोटा पाएगा, ऐसे ही चंदर सेखरावर को एने से लगा कि अ लोगी अदित्यनाथ ने क्या किया, चंदर सेखर रावण पैने से लगा कि अंदर किया, क्योंकि वह दलित था, इस तरह से मुसल्मान और दलितों को टार्गेट करके कब तक सत्ता में काभी रहोगे, कब तक सत्ता में बने रहोगे, देश का मुसल्मान और दलित और देश आपके बाजू में कितना दम है यह हमें देखना है